नमस्कार मित्रों, फिर से Read and pass GS में आपका स्वागत है। और हमने मित्रों मॉडर्न हिस्ट्री के अंतर्गत अंग्रेज़ों का आगमन, प्लासी विद्रोह, इन सारे टॉपिक पे चर्चा कर चुका था। हमने बताया कि अंग्रेज़ जो है भारत में आ कर के कैसे भारत में अपना साम्राज्यवाद को स्थापित किया, कैसे धीरे-धीरे करके उसने भारत के अन्य भूभागों पर भी अधिकार किया। तो आपने देखा कि सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में उसने सिराजुद्दौला को पराजित करके बंगाल को अपने कब्ज़े में ले लिया। लेकिन ये एक युद्ध नहीं कहिए, प्लासी का युद्ध, यह एक कूटनीतिक युद्ध था जिसमें क्लाइव ने कूटनीतिक के माध्यम से बंगाल को हड़पा। फिर आपका 22 अक्टूबर सत्रह ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ। आपने देखा कि जैसे ही उसने प्लासी का युद्ध जीता तो उसने मीर जाफ़र को गद्दी पर बैठाया। मीर जाफ़र से भी काम नहीं चला तो उसने उसका दामाद मीर कासिम को बैठाया। मीर कासिम यहाँ पे थोड़ा चतुर था। उसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से आपका मुंगेर ले गया, जहाँ पे बंदूक की फैक्ट्रियाँ स्थापित की, गोले बारूद की फैक्ट्रियाँ स्थापित की। और इसी बीच में अंग्रेज और उसके साथ कुछ झड़प हुआ, जिसके कारण मीर कासिम ने कई एक अंग्रेज़ों को मौत की घाट उतार दिया। वहाँ से मीर कासिम भागता हुआ अवध पहुँचा। अवध के जो नवाब थे वो शुजाउद्दौला था और उस समय भारत में शाह आलम द्वितीय का शासनकाल था। ये मीर कासिम वहाँ पे जाता है और प्रार्थना करता है कि आप मेरी मदद करो, क्योंकि अंग्रेज जिस तरह से बंगाल में अपनी प्रभाव को स्थापित कर रहा है, आने वाला वक्त में वह पूरे भारत पर ही काबिज हो जाएगा। तो अगर हम लोग तीनों मिल जाएं, हम लोग अगर तीनों सेना को संगठित कर लें, तो आसानी से हम अंग्रेज़ों को पराजित कर सकते हैं। और यही सोच के साथ शुजाउद्दौला, मुग़ल सम्राट शाह आलम द्वितीय और मीर कासिम ने एक संयुक्त सेना का गठन किया। गठन करने के बाद 22 अक्टूबर सत्रह ईस्वी को बक्सर के मैदान में दोनों सेनाओं के बीच में युद्ध हुआ। अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो कर रहा था, जो कि मात्र आधे घंटे में इन तीनों सेनाओं के संयुक्त सेना जो था इन तीनों का, ये तीनों को ध्वस्त कर दिया, पराजित कर दिया। और जहाँ एक ओर अंग्रेज प्लासी का युद्ध जीत करके बंगाल पर अपना अस्तित्व स्थापित किया था, वहीं बक्सर का युद्ध जीत करके वो भारत के लगभग समझ लीजिए कि एक जो महत्वपूर्ण भाग है अवध, उस पे विजय प्राप्त कर लिया, जहाँ से वो पूरे भारत पर आसानी से शासन कर सकता था। इस युद्ध के उपरांत शाह आलम द्वितीय को दोषी ठहराया गया और लगभग 50 लाख का जुर्माना लिया गया। जी हाँ, शाह आलम द्वितीय ने 50 लाख रुपए का जुर्माना दिया। शुजाउद्दौला भी जो था अंग्रेजी सेना का खर्चा उठाने की बात की, यानी 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में इलाहाबाद की जो संधि हुई, उस संधि के तहत अंग्रेज़ों ने पूरा इस युद्ध का थोप, जो थोपना कह सकते हैं, वो आपका शाह आलम द्वितीय, शुजाउद्दौला और मीर कासिम पर थोपा। मीर कासिम भागा, इधर उधर भटकता रहा और कई वर्ष के बाद जो है 1777 में उसकी मृत्यु हो गई। अब क्या है कि आपने देखा कि एक तरफ उसने बंगाल को जीत करके भारत की कमर तोड़ी, उसी प्रकार से उसने बक्सर का युद्ध जीत करके समझ लीजिए कि वो पूरे भारत पर अपना आधिपत्य जमाने की ओर बढ़ चला। तो आप यहाँ पर मित्र समझ गए होंगे कि बक्सर का युद्ध क्या है। और आपको बता दें, जहाँ एक और बंगाल का युद्ध एक कूटनीतिक युद्ध था, दूसरी ओर बक्सर का युद्ध एक सैनिक युद्ध था, जिसमें अंग्रेजों की सैनिक की कुशलता को काफ़ी सराहा गया। और हेक्टर मुनरो जो आपका लॉर्ड क्लाइव के नेतृत्व में काम कर रहा था, मात्र आधे घंटे में तीनों सेना को धूल चटा दिया। तो मित्रों, नेक्स्ट टॉपिक में फिर हम अंग्रेजों द्वारा नए भूभाग को साम्राज्यवादी स्थापित करने वाली बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.